otg oven आधे प्राइस में। हाँ भाई लोग और बहनों लोग, एक ब्रांड है Agaro Marvel सीरीज़, जिसमें आपको नॉर्मल जो एस्टेब्लिश ब्रांड्स होते हैं ना, उससे आधे प्राइस में अवन मिलता है। तो उसी का रिव्यू आज करूँगा, दोनों प्रोज एंड कॉन्स शेयर करूँगा आपके साथ। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अच्छी अच्छी बातें बता दी और आप सभी रेगुलर पूछते हो यमन भाई कौन सा अवन लेना चाहिए, तो ये वीडियो देखते हैं, पता करते हैं अवन में क्या क्या चीज़ें देखने की होती है। लेट नहीं करते हैं वीडियो। बॉक्स ये रहा, अगारो ब्रांड का मार्वल सीरीज़ 48 लीटर का otg oven है। अमेज़ॉन में ये जो सीरीज़ है मार्वल otg oven series, इसके 2000 से ज़्यादा रेटिंग्स है, तो काफ़ी पॉपुलर है और मैंने परचेज़ करके मंगाया है, तो इसका रिव्यू आपके साथ अच्छी तरह शेयर करूँगा। मेन मेन जो फीचर्स है इसमें आपको मिलेगा कन्वेक्शन फ़ैन, साथ में छः हीटिंग रॉड्स और मोटराइज्ड रोटेसरी। क्विकली बता देता हूँ, इसका वेट 9.8 किलो है, प्राइस 9999 लिखा है, लेकिन जो अमेज़ॉन में नॉर्मली प्राइसिंग होती है वो फाइव ट्रिपल नाइन होती है, सेल में 5500 और रेटेड पावर कंजम्पशन इसका 2000 वॉट है। ओपन किया हूँ बॉक्स, डबल कार्टन है, अंदर वाला कार्टन प्लेन है और अवन अब ओपन करते हैं। ऊपर ऊपर जो आपको दिख रहा है ये बेकिंग ट्रे है, इसके साथ में रोटेसरी का हैंडल, ट्रे का हैंडल और रोटेसरी का रॉड। एक्सेसरीज़ में स्क्यूअर्स वगैरह नहीं है जो मतलब पनीर टिक्का में यूज़ करते हैं ना, तो वो एक ऐड हो सकता था। और साथ में इसमें आपको मिलेगा manual with warranty card. Manual के लास्ट पेज में वारंटी कार्ड है और टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस में आप देखो तो 120 सेकेंड्स लिखा है टाइमर इसका, 120 मिनट्स होना चाहिए, तो छोटी-छोटी चीज़ों में डिटेल नहीं है। बेकिंग ट्रे जो आई है इसमें वो काफ़ी सॉलिड है, लेकिन थोड़े बहुत किंग्स है इसमें। अवन बाहर निकालते हैं अब। मैट ब्लैक कलर में मस्त लग रहा है अवन, नॉर्मली सिल्वर कलर के होते हैं। अवन के अंदर एक कार्ड है जिसमें लिखा है अगर लाइट अगर फ्यूज़ या ब्रोकन है तो आप कांटेक्ट कर सकते हो। इसमें हाँ येलो कलर की लाइट भी मिलेगी आपको, वो भी चेक करेंगे। अवन के अंदर टाई करी हुई है ग्रिल रैक, तो उसको ओपन करते हैं। ये काफ़ी लाइट वेट है यार। मेरे पास एक सिमिलर साइज़ का अवन है, इनालसा का 42 लीटर का क्विक बेक अवन है जो मैंने पहले लिया था, उसकी ट्रे के साथ कंपैरिजन करते हैं। साइज़ तो सिमिलर है। जो अगारो की ट्रे आई है वो है 17 इंचेस बाई 11 इंचेस और मेरा जो इनालसा का 42 लीटर का अवन है उसकी साइज़ है 17 inches by 12 inches. Light weight जो मैं आपको बोल रहा था ना वो काफ़ी हल्की है यार अगारो वाली। उसका वेट आप देखो 276 ग्राम है। और जो मेरा पुराना अवन है इनालसा का वो भी काफ़ी महंगा नहीं था, 6200 रुपये में मैंने वो लिया था 42 लीटर का अवन, और इसकी ग्रिल रैक है 495 ग्राम। तो अगारो वालों ने कॉस्ट कटिंग काफ़ी करी है यहाँ पर। एक इशू क्या आएगा, जब आप भारी भारी चीज़ बेक तो ये बीच से थोड़ी बेंड हो सकती है।
लेकिन जो ब्लैक कलर की बेकिंग ट्रे है ना, ये काफ़ी सॉलिड और हैवी है, इसमें कोई भी वेट का इशू नहीं है। अगर आप डायरेक्टली भी रख कर कुछ बेक करोगे तो इवनली बेक होगा। और साइज़ भी वही 42 लीटर का जो मेरा अवन है उसी की साइज़ की है ये भी। मैं इसीलिए बारी बार कंपेयर कर रहा हूँ 48 और 42, क्योंकि जब हम लोग चेक करते हैं ना ऑनलाइन तो कंपेयर ऐसे करते हैं ना, 42 लीटर का अवन होगा 38 के आसपास का, तो 38 की प्राइस, 40 की प्राइस, 42 की प्राइस सिमिलर होती है, और 48 की प्राइसिंग होती है 52, 50, 48 के प्राइसिंग के आसपास। तो दोनों एक अलग कैटेगरी है अवन की। और यहाँ पर अगर आप कंपेयर करो तो जो 48 लीटर का अवन है वो 42 लीटर की साइज़ का है। इसकी जो इनर डायमेंशंस है वो मैं आपको बताता हूँ, 17 इंचेज़ है by 13 inches by around 11 inches. तो अगर आप वॉल्यूम भी इसकी चेक करो तो 40 लीटर का हुआ ये अवन। और एक और बात मैं आपके साथ शेयर करूँगा कुछ देर बाद वीडियो में जब कॉन्स बताऊँगा। तो ये तो हो गया अवन की साइज़, ये एक्चुअल में 40 या 42 लीटर का अवन है, सिर्फ मार्केटिंग में इसको 48 लीटर का बना दिया गया है। कंपैरिजन को फिनिश करते हैं, ये रहा OTG oven, इसमें तीन प्लस तीन हीटिंग रॉड्स आती है जैसे मैंने बताया था, तो बेकिंग इसमें काफ़ी इवन होनी चाहिए। नॉर्मली अवन्स में जो OTG oven होते हैं ना उसमें टू प्लस टू आती है। अवन में आपको चार नॉब्स मिलेंगे। फर्स्ट वाला आपको बताता हूँ, इसमें फ़ैन मोड का है, रोटिसरी मोड का है, फ़ैन प्लस रोटिसरी और ऑफ मोड, मतलब फ़ैन भी नहीं चलेगा रोटिसरी भी नहीं चलेगी। सेकंड में आपको टेम्परेचर सेटिंग है 100 डिग्री से 250 डिग्री। बेस्ट बात यह है ये OTG oven में कि 180 डिग्री की सेटिंग दी गई है। बहुत सारे अवन में नहीं होती है वो सेटिंग, 150 के बाद डायरेक्टली 200 होता है। और कुछ अवन तो अगर आप बीच में सेट भी करो ना तो भी वहाँ पर नहीं रुकते हैं, फ्लक्चुएट करते रहते हैं। थर्ड नॉब में आपको मिलेगा both rods on, bottom rod, top rod and no rod. और लास्ट में आपको टाइमर मोड मिलेगा, ये ज़ीरो मिनट से 120 मिनट्स तक का है। तो 120 मिनट्स तो अच्छी बात है, लेकिन इसमें ऑलवेज ऑन मोड नहीं है। कभी-कभी काम आता है, लेकिन अगर वो होता तो एक अच्छी बात होती। नेक्स्ट वायर जो इसका है आपको मिलेगा वन मीटर का और छोटा प्लग है इसके साथ, मतलब 15 एम्पियर का बड़ा वाला सॉकेट नहीं है। अब वीडियो को क्विकली समराइज़ करते हैं। पहले तो इसमें जो राइट हैंड साइड है ना अवन की, वहाँ पर आपको सेंटर में कन्वेक्शन फ़ैन मिलेगा और इसके ऊपर है येलो कलर की लाइट जो काफ़ी ब्राइट है और खाना क्लियरली दिखता है। मैंने अवन को 20 मिनट्स के लिए चला दिया है शुरू में, ताकि जो भी स्मोक वगैरह है फर्स्ट टाइम ऑन करने से आता है वो आ जाए और वो चला जाए। अब रोस्ट पोटैटोज़ बना रहा हूँ। अब मैं आपको इसके प्रोज़ एंड कॉन्स बता देता हूँ, मतलब अच्छी बातें और बुरी बातें। मैंने ये 40 डेज़ तक यूज़ किया है और सबसे पहले प्रोज़ बताता हूँ ताकि आप डिसीजन ले पाए। मैंने नोट्स बनाए तो एक एक पहले चेक कर लेता हूँ। प्रोज़ सबसे पहले ये है कि इसका जो फ्रंट ग्लास है ना वो क्लियर है और खाना आपको क्लियरली दिख जाता है और लाइट भी काफ़ी ब्राइट है, तो बेकिंग करते समय प्रॉब्लम नहीं आएगी। कुछ ओवन्स में टिंटेड रहता है या डबल ग्लास रहता है तो खाना क्लियर नहीं दिखता है।
सेकंड नंबर है हीटिंग। जो टेम्परेचर आप सेट करते हो नॉब से, चाहे वो 180 डिग्री हो, मोस्टली वो ही ये मेंटेन करता है। कुछ अवन्स अप डाउन रहते हैं 10-15 डिग्रीज, मतलब वेल कैलिब्रेटेड है इसका थर्मोस्टेट, जो कि एक अच्छी बात है। थर्ड नंबर जो है 180 डिग्री मोड बहुत सारे अवन्स में नहीं होता है, इसमें है, और मोस्टली बेकिंग भी 180 डिग्री में ही होती है। फोर्थ नंबर है प्राइस। ये प्राइस में मतलब सेल में ये 5500 रुपीज़ के आसपास होता है और नॉर्मल प्राइसिंग इसकी 6000 रुपये है। वो बोलते हैं ना, in this price you can't beat it, वो चीज़ है ये। फिफ्थ नंबर जो है मैंने लिखा है rubberised and round knobs. Normally OTG oven में हैंडल टाइप के नॉब्स होते हैं जो आप ऐसे पकड़कर घुमाते हो। ये जो अवन है otg है, इसमें राउंड नॉब्स है जो आप ऐसे पकड़कर घुमाओगे तो ये टूटेंगे नहीं। मेरे जो पुराना एक otg oven है उसमें दो बार टूटा था, वो ऐसे पकड़कर घुमाते थे बोलकर। मैंने जो लास्ट प्रो लिखा है छः नंबर प्रो, इसमें है फोर ट्रे इंसर्ट। नॉर्मली तीन होते हैं, बॉटम, मिडल, टॉप। टॉप इसमें है ना चार है, सेंटर में दो है, तो आप एक बार में दो ट्रे भरकर बिस्किट या कुकीज़ बना सकते हो। मेरे लिए तो ये बहुत बड़ा प्लस है और बहुत बड़ा प्रो है। चलो अब आते हैं कौन या बुरी बात पे। नंबर वन है इसमें आपको क्रम ट्रे नहीं मिलेगा, स्क्यूअर्स नहीं मिलेंगे। क्रम ट्रे काफ़ी काम आती है। अवन में बहुत बार नीचे की तरफ है ना क्रम्स गिर जाते हैं, कुछ बनाते हैं तो तो वो कलेक्ट हो जाती है। आप ऐसे खींचो और उसको वॉश कर कर वापस रख सकते हो। और स्क्यूअर्स तो बाज़ार में मिल ही जाते हैं, तो ये एक कॉस्ट कटिंग वाला फीचर हो गया। नंबर टू कॉन जो है वो है लाइट वेट ग्रिल रैक, मतलब जो ग्रिल रैक है वो काफ़ी हल्की है, ये बेटर हो सकती थी। नंबर थ्री जो है मैंने लिखा है इसमें ऑलवेज ऑन टाइमर नहीं है। कभी-कभी काम आता है जब आप हंड्रेड डिग्री में छः सात घंटे के लिए कुछ बेक करना चाहो तो वो इसमें नहीं कर पाएंगे, आपको हर दो घंटे में नॉब को फिर से घुमाना पड़ेगा। और जो लास्ट कॉन मैंने लिखा है वो है ग्लास डोर का मैकेनिज़्म। इसमें वैसे चार स्टॉप्स है, चार जगह डोर रुक जाता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इसका जो मैकेनिज़्म है ग्लास डोर फटाफट से बंद होना चाहता है। मैं आपको एग्जाम्पल दिखाता हूँ। बिल्कुल ऐसे एकदम झटके से फटाफट बंद होता है और रुकना नहीं चाहता है, मतलब कोई भी स्टॉप में अगर आप धीरे से भी रोको तो। तो ये एक मेरे को कॉन लगा। Maybe with time regular usage की वजह से ये ठीक हो जाए, रुकने लग जाए, लेकिन अभी के लिए तो ये कॉन है। अब आते हैं ओके ओके बातों पे। मोस्टली सारे अवन्स में हॉटस्पॉट होता है, मतलब कोई एक ऐसा एरिया जहाँ पर हीटिंग ज़्यादा आती है, इसमें भी है, लेकिन एकदम लाइट, एकदम कम है वो hotspot. Back right hand side में जहाँ पर लाइट है ना, जहाँ पर पंखा है, वहाँ पर थोड़ी हीटिंग ज़्यादा आती है। ये मैं आपको तीन चीज़ें दिखा रहा हूँ। एक मैंने ब्रेड बनाई है, दूसरी ये ब्रेड है नॉर्मल जो ब्रेड स्लाइसेस होती है, तीसरी ये केक है। ये तीन चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप तीनों का पैटर्न देखिए।
लेकिन दोस्तों ये काफ़ी कॉमन है। इसका एकदम सिंपल सोल्यूशन क्या है कि आप ट्रे को लास्ट के पाँच दस मिनट पहले ऐसे घुमा देंगे ना एक बार, तो ये इवनली बेक हो जाएगा। और मेरे पास जो छोटा से छोटा ओवन है सोलह लीटर और बड़ा से बड़ा पैंसठ लीटर सिक्सटी फाइव लीटर, सभी में ऐसी एक प्रॉब्लम रहती ही है, हॉट स्पॉट कहीं ना कहीं होता ही है। इसी वजह से बोलते हैं it's very important to know your oven. आपको अपना ओवन जानना बहुत ज़रूरी है कि वो कैसे काम करता है। और एक और प्रॉब्लम इसमें क्या है कि ये साइज़ जो है इसको इन्फ्लेट किया गया है। मैंने जब इसका वॉल्यूम चेक किया तो वो भी अराउंड फोर्टी लीटर ही था और मार्केटिंग क्या हो रही है 48 लीटर की। तो चलो ये एक सेकंड ओके ओके बात हो गई। और थर्ड क्या है, मैंने लिखा है कि बहुत सारे अमेज़न रिव्यूज़ में लोगों को ये डेंटेड मिला है इसकी जो बॉडी है, और मुझे भी थोड़ी लाइट वेट लगी। इसकी जो फीट है वो भी रबराइज नहीं है, तो अगर आपका वुडन काउंटर टॉप है तो ये स्लिप काफ़ी करेगा। मेरे साथ तो ऐसा भी हुआ था कि एक बार मैं कुछ शूट कर रहा था और कैमरा पास में था और अचानक से क्या झटका लगा तो अवन ऐसे पीछे गया कुछ एक फीट के आसपास, तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसकी जो फीट है वो रबराइज नहीं है। तो ये हो गई ओके ओके बातें। और दो तीन चीज़ें जो मैंने नोटिस करी वो आपके साथ बता देता हूँ। मैंने इसका actually after sale service experience नहीं किया है, मुझे सर्विस लेनी नहीं पड़ी इसकी, तो मुझे पता नहीं कैसी है इसकी आफ्टर सेल सर्विस। दूसरे जो ब्रांड्स हैं जैसे Morphy Richards हो गए, इनकी मैंने एक्सपीरियंस की है, वो काफ़ी अच्छी है। दो बार मेरा नॉब टूटा था और उन्होंने बहुत जल्दी रिप्लेस कर दिया था वो नॉब को। और सेकंड जो मैंने नोटिस किया था वो है इसका पावर कंजम्पशन। ये 1750 वाट्स के आसपास कंज्यूम करता है और हर आठ से दस सेकेंड तक ये कंज्यूम करता है, फिर वापस ब्रेक लेता है दस सेकेंड तक। जब वो ब्रेक में होता है ना तो बाईस वॉट के आसपास कंज्यूम करता है और वापस फिर आ जाता है 1750 वाट्स तक। तो ये इसका पावर साइकिल हो गया। और साथ में तीसरी जो मैंने चीज़ नोटिस करी वो ये है कि कन्वेक्शन फ़ैन जो है आपको सिर्फ अगारो के मार्वल अवन के 38 और 48 अवन में मिलेगा, मतलब 38 और 48 लीटर के OTG oven में मिलेगा। जो छोटे वाले आते हैं उसमें नहीं है वो ऑप्शन। और मेरा जो एक्सपीरियंस कहता है कन्वेक्शन फ़ैन अगर हो OTG में तो हीट काफ़ी अच्छी तरह स्प्रेड होती है और खाना इवनली बेक होता है। रिव्यू ओवर, लेकिन लास्ट की एक विशेष सूचना, आजकल बहुत सारे वीडियोस में अगारो के प्रोडक्ट्स दिखते हैं, लेकिन मैंने ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं किया है, वो ऑनेस्टली आपके साथ share kar raha hu. मुझे ये प्रोडक्ट value for money लगा जो प्राइस में मिल रहा था, तो मैंने मंगवाया और रिव्यू किया, आपके साथ शेयर किया, प्रोज एंड कॉन्स दोनों बताए। अगर आपका प्लान हो ये अवन लेने का, 48 लीटर या 38 लीटर दोनों में कन्वेक्शन फ़ैन मिलता है, तो मैं लिंक नीचे शेयर कर दूँगा। और भी अवन्स जो मैं यूज़ करता हूँ लिंक मिलते हैं तो शेयर कर दूँगा, क्योंकि मेरे पहले लिए हुए अवन्स और आजकल लॉकडाउन के बाद अवन की डिमांड काफ़ी बढ़ गई है, तो हमेशा आउट ऑफ स्टॉक रहते हैं। ऐसे ही अगर आपको कोई और प्रोडक्ट का रिव्यू देखना हो तो कमेंट ज़रूर से करिएगा, कोशिश करेंगे उसका भी रिव्यू बनाने की। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।